नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है महाराष्ट्र से। आपको बता दें, उद्धव ठाकरे कैंप को बड़ा झटका लगा है। दरअसल सीएम एकनाथ शिंदे को अब शिवसेना के 12 राज्यों के प्रमुखों का भी समर्थन मिल गया है। इन्होंने उद्धव ठाकरे गुट को छोड़ दिया है और अब ये अपना समर्थन सीएम एकनाथ शिंदे को दे रहे हैं। दरअसल कल CM Shinde के सरकारी आवास पर एक मीटिंग हुई थी देर रात और इस मीटिंग के बाद ही ये फैसला लिया गया और उन बारह ही राज्यों के प्रमुखों ने अपना समर्थन सीएम एकनाथ शिंदे को दे दिया है। बता दें, उद्धव ठाकरे को बड़ा झटका देते हुए एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र की सत्ता पर कब्ज हो गए हैं। लेकिन अब भी अहम सवाल यह है कि पार्टी किसकी है, यानी कि शिवसेना पर असली अधिकार किसका बनता है। जहां एक ओर उद्धव ठाकरे गुट जो है वो ये दावा करता है कि शिवसेना उनकी है, उनके पिता के द्वारा शिवसेना पार्टी का निर्माण किया गया, तो वहीं दूसरी ओर अगर एकनाथ शिंदे की माने तो वो बार-बार यही दावा कर रहे हैं कि तमाम विधायक और नेता जो है वो उनके पाले में आ गए हैं और वो बाला साहब ठाकरे के मार्गदर्शन में चलते हैं, उनके दिखाए रास्तों पर चलते हैं, जिसकी वजह से शिवसेना उनकी हुई। लेकिन शिवसेना पर दोनों गुट दावा कर रहे हैं और मामला अब चुनाव आयोग से लेकर के सुप्रीम कोर्ट तक फैला हुआ है। इस बीच उद्धव ठाकरे कैंप को बड़ा झटका लगा है। बारह राज्यों के प्रमुखों ने एकनाथ शिंदे को समर्थन देने का फैसला कर लिया है। बता दें, राजनीतिक तौर पर पार्टी पर दावे के संबंध में एकनाथ शिंदे के लिए ये बेहतरीन अवसर माना जा रहा है, जो कि देखा गया था कल सीएम शिंदे के सरकारी आवास पर एक मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग में बारह राज्यों के ही शिवसेना के प्रमुख शामिल हुए थे, जिसके बाद अहम मुद्दों पर चर्चा की गई और ये खबर सामने आती है कि इन बारह ही राज्यों के शिवसेना प्रमुखों ने अपना समर्थन अब सीएम एकनाथ शिंदे को दे दिया है। वहीं बता दें कि उद्धव ठाकरे एकनाथ शिंदे विवाद में सुप्रीम कोर्ट निर्णय देते हुए कहा कि अब इस विषय की सुनवाई पांच जजों की बड़ी बेंच करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र सेना बनाम शिवसेना राजनीतिक विवाद में उद्धव और शिंदे गुट द्वारा एक दूसरे के खिलाफ दायर सात याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए ये फैसला सुनाया था। संविधान पीठ गुरुवार को मामले की सुनवाई करेगी और पहले निर्णय लिया जाएगा कि क्या चुनाव आयोग के समक्ष कार्यवाही पर रोक लगानी है। चूंकि कई संवैधानिक मुद्दे जैसे विशेष रूप से दसवीं अनुसूची यानी कि दल बदल विरोधी कानून से संबंधित याचिकाओं में शामिल है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दसवीं अनुसूची पर व्यापक विचार विमर्श की आवश्यकता है। वहीं अगर जानकारों का माने तो जो कि राजनीतिक विशेषज्ञ हैं, उनका कहना है कि 12 राज्यों के प्रमुखों का समर्थन देने का मतलब है कि राज्यों में पार्टी संगठन भी अब उद्धव ठाकरे की कमान को चुनौती दे चुका है। ऐसी सूरत में शिंदे कैंप चुनाव आयोग के सामने ये दावा और पुख्ता तौर पर पेश कर सकते हैं कि पार्टी का समर्थन उन्हें न सिर्फ महाराष्ट्र में बल्कि दूसरे राज्यों की इकाइयों से भी लगातार मिल रहा है। आपको बता दें कि जहां देखने को मिला था कि जून के महीने में ये महाराष्ट्र की सियासत में बड़ा उलटफेर हुआ था, जहां पर उद्धव ठाकरे ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया था और एकनाथ शिंदे ने सीएम पद का शपथ ग्रहण किया था। उससे पहले एक बड़ा फूट शिवसेना पार्टी में पड़ी थी। देखने को मिला था कि उनतालीस जो विधायक थे वो शिवसेना उद्धव ठाकरे कैंप से टूट करके एकनाथ शिंदे कैंप में शामिल हो गए थे और ये बड़ा सियासी खेल चला था कुछ दिनों में, जहां देखने को मिला था कि जो विधायक थे वो सूरत से गुवाहाटी पहुंचे। गुवाहाटी से जब सारी चीजें क्लियर हो गई कि अब महाराष्ट्र में जो है उद्धव ठाकरे का सत्ता परिवर्तन होना है और महाराष्ट्र में शिंदे की सरकार आएगी जो कि BJP समर्थित सरकार होगी, उसके बाद पूरी तरीके से फ्लोर टेस्ट भी पास किया गया महाराष्ट्र विधानसभा में, जिसके बाद उन्होंने ये प्रस्ताव पेश किया राज्यपाल के समक्ष और उसके बाद शाम को ही शपथ ले ली गई थी एकनाथ शिंदे के द्वारा। उसके बाद से ही लगातार देखने को मिल रहा है कि जो तमाम विधायक रहे उनका समर्थन तो सीएम एकनाथ शिंदे को मिला ही शिवसेना के, लेकिन उसके अलावा जो सांसद रहे उनका भी समर्थन लगातार मिलता हुआ नजर आया। द्रौपदी मुर्मू के जो राष्ट्रपति चुनाव हुआ था उसमें देखने को मिला था बड़ी तादाद में शिवसेना के सांसदों ने द्रौपदी मुर्मू के समर्थन में अपना वोट दिया था। आपको बता दें इसके अलावा देखने को मिल रहा है कि महाराष्ट्र के तमाम पार्षद लगातार शिंदे कैंप को ज्वाइन कर रहे हैं और अपना समर्थन उन्हें दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। इसी के साथ ही अब दूसरे राज्यों के जो शिवसेना प्रमुख हैं उन्होंने भी अब ऐलान कर दिया है कि वो अपना समर्थन एकनाथ शिंदे को देंगे। इससे जाहिर तौर पर जो एकनाथ शिंदे कैंप है वो मजबूत होता जा रहा है और जो दावेदारी की जा रही है एकनाथ शिंदे के द्वारा कि शिवसेना उनकी है और वही असली शिवसैनिक है, तो ये दावा कहीं ना कहीं और भी ज्यादा पुख्ता होता जा रहा है, क्योंकि तमाम जो शिवसेना के पुराने लोग हैं, सांसद हैं, नेता हैं, पार्षद हैं, जो भी है वो उनकी जो संख्या है वो लगातार शिंदे कैंप में बढ़ती जा रही है और इससे उद्धव ठाकरे को लगातार झटका मिलता हुआ नजर आ रहा है। जहां देखा जा रहा है कि चुनाव आयोग में ये मामला है तो वही सुप्रीम कोर्ट में भी ये मामला पड़ा हुआ है। लेकिन इन सब के बीच में देखने को मिलता है। अभी Amit Shah ही हाल ही में महाराष्ट्र दौरे पर गए थे और इस दौरान जब उन्होंने अपने संबोधन में शिवसेना पार्टी का जिक्र किया था तब उन्होंने ये कहा था कि वो महाराष्ट्र में जो सत्ता में है, यानी कि एकनाथ शिंदे की जो शिवसेना है वही असली शिवसेना है, ऐसा उनका मानना है। इसी के साथ ही कई अन्य नेताओं ने भी एकनाथ शिंदे कैंप के शिवसेना को ही असली शिवसेना करार दिया है। इसी के साथ ही लगातार देखने को मिल रहा है कि महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे और जो devendra fadnavis हैं डेप्यूटी सीएम, उनके देखरेख में महाराष्ट्र में कई विकास कार्य हो रहे हैं और इस वक्त लगातार जनता का भी भारी समर्थन कहीं ना कहीं devendra fadnavis और एकनाथ शिंदे को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। इधर भी जहां uddhav ठाकरे ने यह दावा किया था कि BJP ने उनसे चुनाव के वक्त ये कहा था कि उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के सीएम होंगे 2019 के विधानसभा चुनाव में, लेकिन चुनाव होते ही BJP अपने वादों से पलट गई, ऐसे धोखेबाजी का आरोप भी उद्धव ठाकरे लगा चुके हैं। लेकिन जब Amit Shah भी महाराष्ट्र के दौरे पर गए थे तभी उन्होंने ये बातें क्लियर की थी कि ऐसा कोई भी बात उद्धव ठाकरे से नहीं की गई थी और ना ही ये कहा गया था कि शिवसेना के किसी भी व्यक्ति को सीएम बनाया जाएगा महाराष्ट्र का। लेकिन इसके बावजूद उद्धव ठाकरे इस तरीके से झूठ बोल रहे हैं, जनता को गुमराह कर रहे हैं। बल्कि 2019 के चुनाव में PM Modi और इसी के साथ ही डेप्यूटी सीएम devendra fadnavis के पोस्टर पर ये चुनाव जीता गया था। उन्हीं के पोस्टर के बदौलत उनके भी कार्यकर्ता इसको लेकर के प्रचार करते हुए नजर आए थे और उसी वक्त PM Modi ने ये ऐलान किया था कि अगर चुनाव होता है और चुनाव हमारी पार्टी जीतती है महाराष्ट्र के अंदर शिवसेना और BJP गठबंधन में, तो devendra fadnavis ही महाराष्ट्र के सीएम होंगे। लेकिन जैसे ही ये चुनाव जीते और महाराष्ट्र में सीएम के तौर पर devendra fadnavis ने शपथ ली तो उसी के अगले ही क्षण शिवसेना अपने वादे से पलट गई और शिवसेना ने maha vikas aghadi सरकार का निर्माण किया, जिसमें कि Congress NCP का गठबंधन हुआ और उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बन गए। लेकिन ये सरकार ज्यादा दिनों तक नहीं चल पाई और ढाई साल के अंदर ही सीएम एकनाथ शिंदे के द्वारा उनका तख्ता पलट कर दिया गया। फिलहाल आपकी खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।